सब्सक्राइब कर रहे हैं तो नमस्कार सभी को मेरा नाम साथ्व आपके समक्ष एक कहानी लेके आए हूँ जिसका रसी शक है हाँ कर लिया मैंने मुववववववव तो कुछ ऐसे है कि मुववववव तो कर लिया मैंने पर कुछ कहना है तुमसे आज एक अरसा बीद गया तुमसे बात किये हुए सफर बहुत मुश्किल था इतना मुश्किल की नामुम्किन सा लगता था इस सफर को तैकरना लेकिन जब कोई मुश्किल चीज सही हो तो कर लेनी चाहिए उसी में भलाई होती है और वैसे भी और कोई आप्शन ही कहा था मेरे पास तुमसे दूर होने के अलागा और यादे तो बहुत है इतनी कि आज भी आती है पर यादों से हार कर जिन्दगी जीना भी तो नहीं छोड़ सकता ना खैर याद आते हैं तुम्हारे वो गुड मॉर्निंग टेक्स्ट, वो कॉल्स, तुम्हारी आवाज, तुम्हारी बातें काफी वक्त लगा तुम्हारी तस्वीरों को अपनी जिन्दगी से निकालने कर पर यकीन मानो जब यह हुआ तो सुकून बहुत मिला तुम्हारे जाने के बाद यह ऐसास हुआ कि अपना अगर कोई है तो सिर्फ माबाब ही है और कोई नहीं और सबसे ज़्यादा कोने का गम मुझको खुद को है क्योंकि सबसे ज़्यादा मैंने खुद को ही खोया तो पर काफी वक्त लगा मुझको खुद को पाने में पर मिली गया मुझे में उस वक्त लगता था किसी के जाने से जिन्दकी खत नहीं होती, बस चलती ही जाती है, सब ठहरा सा लगता है, पर कुछ भी ठहरता नहीं, वक्त अपने साथ सब कुछ ले जाता है, और पीछे तुम्हें छोड़ जाता है कि लो, संभालो इसे, कभी पुराने मेसेज पढ़के हसी आ जाती थी, किस तरहां, वादे किये थे तुम, वही वादे जिनका अंत में कोई मतलब नहीं रह गया था तुमाई संद्की में, थैंक यू उस हर चीज के लिए, जो तुमने मुझे दी, मौबबत से लेकर पेवफाय तक हर उस चीज के ले शुक्रिया, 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 झाल, शुक्रिया, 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 शुक्र